मौजन पद बलाक रतंपुरा ग्राम पंचायद शिछोर करवधी में इस्तित पंचायद भावन का पिछले 18 सालों से नियमा नुशार प्रयोग नौ होने के वज़ा से गवरी रामसहित 5,000 लोगों को काफी कटनायो का सामना करना पड़ रहा है। तंदर कुमार और हमरा शमदाय, असलमेशिया इब के हमारी गाव में येको पंचायद भावन बना लाए हम जानता है कि दो असन बहुर पर को कही हो मीटिंगे ने आनरकरी बढ़ श्राना सेक्रेटरी बढ़ पर बढ़ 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 आया पन शमेशिया पार आदा को लोगो के उतासील पर जाला, के उजीला पर जाला तो कितना पईसा लागे लागे किराय बढ़ा कि के गण जानी जाप लो अरे 30 रुपी है तो भाईया भारा लाग जाला अद दीन भर काया का अब ये खोईले पेले रो हो तो फूल पचास उपे लागे तका चाहतनी जाप लो जातनी जाकी महिना में दू बार यहां मीटिंग होताया सोब अधिकारी लोग आवे लोग पंचाय नेकपाल नहां पर जान रहां कान गोई रहां तो बना पर समेश्य को आल जाईगी अमरी गाव में इस समेश्य अबा आकी पंचाय भौन बनलवा की सिग्रेटरी यह हैं के उनों इसन साहब आई पूछ पाच करी तो अदमी जाई पंचाय भौन में कि के उपूछ खोजो ना आवास का बात हो और ना पिंचिन का बात होी अमँनी का भाग के जाई नें जा रतन पूर में शिग्रेटरी से पुछ ई मोई, तो शिग्रेटरी गाड़ी भरा लगा के जाल जाई गाउ 40 ए धी कूछिश रुप्या भीम्या तो सिग्रेटरी भेटा ही लाँ कि ना भेटा ही लाँ तो फिर लोगत के आपस आई ले जाए घर है। कि अमरे गाहों की समस्या है कि हमारे गाहों में पंचाइद बहुन बना है दस पंदर बरस हो गया है यहां कोई बैटते नहीं है और समस्या है कि यहां से रतनपूर आम जाते हैं तो हमारा तो जो है कि 60 रूपया 30 रूपया भाड़ा लगता है आने जाने में अब आप अगर में बेटा मुलकात हुई तो जो है कि फिर हमारा भाड़ा भी नुक्सान होता है हम मजदूरी करने वाला जो है कि मजदूरी भी नहीं कर पाते हैं और मारा किराया भाड़ा भी जाता है और काम भी नहीं होता है मैं और मेरा समदाज चाहता है कि इस पंचायत भौन में नियमा अनुसार काम हो ताकि लोगों की समस्या सुनी जा सके मैं वीडियो देखने वाले सभी दर्शों को से अपील करता हूँ कि आप रतनपुरा बलाग के वीडियो के मुबाईल नंबर 94-46-46-46 पर फोन करके दवाव बनाएं ताकि लोगों की समस्या का समदान हो सके मैं सतंदर कमार उत्तर प्रदेश जन्पदमोव से इंडिया अनहट के लिए